जहाँ है कि है Hello friends become back to my channel क़ तो आज पैक है नां द्ग कोहेंगा Jakना हूँ पूरीज कॉ स्बीचियों की आजुसरोपीöglich क्राफर क्हाफ के वार। देखते हैं क्राफ्र चलिक हम एक क्राफ्ट से प्लावर ओनास टर्ट स्टार्ट करते हैं तो पहले हम इसे ऐसे फूल करेंगे देने फूलेंगे इसको ऐसे फूल करेंगे यह चिस प्रेस करना बहुत ज़रूरी है और फिर इसको ऐसे करकर इसे इसे करना है पूस्त कर देन ऐसे करना है अब अगें उसके पीछे के साइड में भी हम इस से स्टेप करेंगे अच्छे से दबाना है अगर आप फलके से दबाएंगे तो आगे चलकर यह तिल्ट सकता है तो अच्छे से प्रेस करेंगे हम इसे होने के बाद हम इसे ऐसे करेंगे अच्छे सब इदर हम प्रेस करेंगे तो लिए और अब हमारे को यह साइड ही यूज करने ये साइड भी नहीं यूज करनी है यह साइड नहीं यूज करनी है यह तो चले और अश्वे इसे फोल करेंगे और अभी यह जो है यह दर ऐसा कुछ खोलेंगे और यह इसके अंदर गुसाएंगे और फिर अच्छे से प्रेस करेंगे इसे अच्छे से गुसा कर अच्छे से प्रेस करना है नहीं तो फिर यहां की चल कर खूलेंगा तो अच्छे से प्रेस करकर अच्छे से अंदर गुसा क तक तो ऐसा दिखना है और फिर अगें वही स्टेप हम दूसरे साइड में भी करेंगे अच्छे से इसके अंदर गुसाएंगे कुछ ऐसे तुछ ऐसा दिखेंगा अभी हमें यहां पर अच्छे से एड लो करने है मुझसे तो चलिए अब देख सकते हैं यह ऐसा कुछ बनता है एर ब्लू करने के बाल तो थोड़े से और कर रहा हूं यह बहुत ही ब्यूटिफुल तो अभी हम इसकी स्टेम बनाएंगे तो स्टेम बनाने के लिए हम नहीं आपर ग्रीन क्राफ्ट पेपर यूस किया है उसके इदर हम थोड़ी सी हलकी सी फेवी कॉल या ब्लू जो भी आप बोलते हैं वह लगाएंगे और इदर से उसको फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे अच्छे से रूल करते करते हम इसको एक डंडी में स्टेम में कंवर्ट करेंगे कुछ ऐसे स्टेम में कनवर्ट करने थोड़ा से होड़ाने के दाथ थोड़ी सी ओफ से भी कॉल लगाएंगे हम पुछ ऐसे है और फिर जो यह एक्स्ट्रा आरा है बड़ा हो तो हम उसको कॉर्ट करेंगे देख सब्सक्राइब हमारी स्टेम स्टिक रेडी है यह देखिए बहुत शांदार में और अभी यहां पर जहां से हमने एर ब्लो की थी वहां के होल से हम इसको अंदर डालेंगे कुछ ऐसे हैं बहुत ही ब्यूटिफुल यह दिखता है बहुत ही ब्यूटिफुल अगर हमारा आज के वीडियो आपको अच्छा लागाऊंगों तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ज्याद से ज्यादा शेर कीजिए चाहिदा बनी होलते से सब्सक्राइब कीजिए मलते आपको नेक्स स्टुडियो में तब तके लिए टेक केर एंट बाई